नमस्कार, मैं ललित। सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला, फटाफट इसके बारे में जान लीजिए। बुलडोजर एक्शन वाले राज्यों को लेकर यह कहा गया है, कोर्ट ने फिलहाल बुलडोजर एक्शन पर रोक लगाई है और सभी राज्यों को निर्देश दिया है बगैर अदालत की परमिशन के, इजाजत के बुलडोजर एक्शन नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी साफ कह दिया है कि अगली सुनवाई तक किसी भी राज्य में कोई बुलडोजर एक्शन नहीं होगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ मामलों में राज्य सरकारों को बुलडोजर एक्शन के लिए छूट जरूर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि उनका यह आदेश सड़क, फुटपाथ, रेलवे लाइन, जलाशय, इन पर कब्जे पर लागू नहीं होगा। यानी सड़क, फुटपाथ या बाकी जो सार्वजनिक स्थल पर अगर कोई बेजा कब्जा करता है तो राज्य सरकार बुलडोजर एक्शन ले सकती है, जैसे पहले लेती थी। आज के फैसले का एमपी कनेक्शन भी है, वो मैं आपको बताऊंगा। केंद्र की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि संवैधानिक संस्थाओं के इस तरह से हाथ नहीं बांधे जा सकते। तब justice B R Gavai, justice K V Viswanathan की बेंच ने कहा, अगर कार्रवाई दो हफ्ते रोक दी तो क्या आसमान फट जाएगा? इसे रोकिए, दो हफ्ते में क्या हो जाएगा, पंद्रह दिन में क्या हो जाएगा? वैसे इस मामले की सुनवाई के दौरान कई अहम पड़ाव भी आए थे जो आगे जाकर अदालती कार्रवाई में नजीर बनेंगे, मिसाल बनेंगे। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा, भले ही कोई दोषी क्यों ना हो, फिर भी कानूनी प्रक्रिया का पालन करना होगा। बेंच ने बार बार यह साफ भी किया, सार्वजनिक सड़कों या ऐसी जगहों पर अतिक्रमण को संरक्षण नहीं दिया जाएगा। इस दौरान अदालत ने यह भी कहा कि किसी का बेटा आरोपी हो सकता है, इस आधार पर पिता का घर गिरा देना सही नहीं है। बारह सितंबर को सुनवाई के दौरान अदालत ने यह तक कह दिया कि बुलडोजर एक्शन कानून पर बुलडोजर चलाने जैसा है। और जैसा हमने आपको बताया, इसका एमपी से बड़ा कनेक्शन है। अगस्त में छतरपुर में पुलिस और थाने पर पथराव हुआ था। इक्कीस अगस्त को घटना हुई। चौबीस घंटे के भीतर सरकार ने करोड़ों की तीन मंजिला हवेली को ढा दिया। एफआईआर के मुताबिक इन चारों भाइयों पर भीड़ को उकसाने के आरोप थे। अगस्त का एक और मामला है राजस्थान के उदयपुर का, जहां सरकारी स्कूल में दसवीं में पढ़ने वाले एक बच्चे को दूसरे ने चाकू मार दिया। पूरा शहर सुलग गया, आगजनी हिंसा होने लगी। सत्रह अगस्त को आरोपी छात्र के घर पर बुलडोजर चला दिया गया। इससे पहले सरकार के निर्देश पर वन विभाग ने आरोपी के पिता सलीम शेख को अवैध बस्ती में बने मकान को खाली करने का नोटिस दिया था। एक और अहम बात है कि अगर एमपी के सरकारी आंकड़े देखें, फिर वापस एमपी पे आ रहा हूं मैं, तो दो हज़ार बीस से दो हज़ार बाईस तक, यानी साल तकरीबन दो साल में बारह हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा बुलडोजर एक्शन हुए हैं। हैरत की बात यह है कि इसके बाद सरकार की तरफ से ये आंकड़ा ही जारी नहीं किया गया। एमपी का जो मामला हम बता रहे हैं, जिसमें शहजाद आरोपी है, छतरपुर में पथराव का जो पूरा मामला था, उसके बाद तत्काल बाद जो तकरीबन बीस करोड़ किसी ने इसका वैल्यूएशन किया था, बीस करोड़ की जो हवेली है वो गिरा दी गई। जब ये पूरी कार्रवाई की जा रही थी तब परिवार का कोई सदस्य वहां पर मौजूद ही नहीं था। आ, ये तमाम मामले जब अदालत में पहुंचे हैं, इसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट इस मामले की सुनवाई कर रहा है। वैसे ही अंतरिम आदेश है, ये अंतरिम आदेश है, लेकिन फिर भी मैंने जैसा आपको बताया कि ये जो आदेश होते हैं ये आगे की कार्रवाई के लिहाज से नज़ीर बनते हैं, मिसाल बनते हैं। लिहाजा इसे बहुत ध्यान से आप अपने दिमाग में रखिएगा। और बहरहाल इस मामले में आगे भी जो अपडेट आएगा वो हम आपको इसी तरह बताएंगे। फिलहाल नमस्कार।